नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आपका हमारे चैनल EXAM SABHA में। और आज के वीडियो में जो कि th january का करंट अफेयर है उसको हम शुरू करने जा रहे हैं। और इसके पहले के भी अगर अदर भी करंट अफेयर डेली के देखने चाहते हो तो उसको आप लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा, ठीक है, वहाँ पर से जा करके playlist में आपका कंप्लीट वीडियो देख सकते हो। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो पहला न्यूज आज का है कि standing committee of national board of wild life, जिसको N B W L S C S C के नाम से जानते हैं, तो इसका साठवीं मीटिंग अभी हाल ही में की गई है। इसमें अप्रूव किया गया है काराकल को, उसको क्रिटिकली इंडेंजर्ड स्पीसीज़ के कैटेगरी में इसको डाला गया है। और इसके द्वारा क्रिटिकली इंडेंजर्ड कैटेगरी में अगर किसी भी स्पीसीज़ को डाला जाता है तो उसका फ़ायदा ये होता है कि उससे कंजर्वेशन जो होता है उसको कंजर्वेशन एफर्ट करने के लिए सेंट्रली सेंट्रली स्पॉन्सर्ड किया जाता है, एक फाइनेंशियल सपोर्ट दिया जाता है, जिसके तहत ये आपका किस डिपार्टमेंट के तहत किया जाता है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन के तहत किया जाता है, जिसमें कि हम ये बात ध्यान देते हैं कि जो भी आपका वन्य जीव पाए जाते हैं उनको कैसे भी हैबिटेट, नेचुरल हैबिटेट प्रोवाइड करना। हैबिटेट का मतलब है कि निवास स्थान प्रोवाइड करना, ठीक है। अब यहाँ पे समझते हैं कि national board of board for wild life जो है वो आपका संवैधानिक तौर पे इसको जब दर्जा प्राप्त हुआ है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के एक के एक wild life protection act seventeen seventy nineteen seventy two है, उसके तहत दर्जा प्राप्त है। कई बार आपके एग्जामिनेशन में थोड़ा सा डिटेल पूछ लेता है कि जो आपका एन बी डब्ल्यू एल बनाया गया है वो आपका वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1973 के किस सेक्शन के, के हिसाब से बनाया गया है, तो आप ध्यान रखिएगा सेक्शन फाइव ए के तहत बनाया गया है। नेक्स्ट आपका है कि standing committee of N B W L in sixtieth meeting held the fifth January has approved the advisory for the management of human wildlife conflict, जिसको एच डब्ल्यू सी कहते हैं। तो उसको हाल ही में उसके लिए एक आपका मैनेजमेंट तैयार किया गया है स्टैंडिंग कमेटी के द्वारा। तो आप ये समझिए, जिसकी बात मैं कर रहा हूँ national board for wild life, इसकी मीटिंग हुई थी पाँच जनवरी 2021 को। ये साठवीं मीटिंग थी, इस तरह की साठवीं मीटिंग थी। इस मीटिंग में कुछ बातें अप्रूव करी गई। पहली बात उसमें मैंने जैसा कि पहले भी बताया कि जो आपका जंगली बिल्ली है, कैराकल एक तरह का जंगली बिल्ली है, उसके उसको क्रिटिकली इंडेंजर्ड कैटेगरी में रखा गया है, वो आपका पहला न्यूज था। दूसरा न्यूज ये है कि आपने अक्सर देखा होगा कि कुछ क्षेत्र ऐसे पाए जाते हैं जहाँ पे भी वन्य जीव जो होते हैं वो किनारे पर रहते हैं किसी गाँव के, और कभी-कभी क्या होता है कि वो आपका किसी अभ्यारण्य से, किसी जंगल से हो करके वो गांव में चले आते हैं। वहाँ पे क्या होता है कि वो फसल को बर्बाद कर देते हैं। तो फसलों को बर्बाद होने से बचाने के लिए या फिर उसको कवरेज, उसका जो कंपनसेशन है वो आपका किसानों को मिल पाए, उसके लिए यहाँ पे मैनेजमेंट तैयार किया गया है। उसी को बोला जा रहा है कि ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट के लिए मैनेजमेंट तैयार किया गया है। अब इसमें क्या कहा गया कि प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना जो आपका पहले से विद्यमान है उसी के तहत इसको कवर किया जाएगा कि अगर फसल नष्ट होती है, चाहे वो आपका जंगल के आसपास के कोई भी बाढ़ बाढ़ प्रभावित क्षेत्र हो उसकी वजह से, या फिर जंगल के आसपास पाए जाने वाले किसी जीव जंतु की वजह से अगर फसल नष्ट होती है तो उसका पूरा पूरा कंपनसेशन प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के तहत दिया जाएगा, ठीक है। यही है आपका H W C scheme. Next आपका है कि सिक्सटीएथ जो सिक्सटीन आपका प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जा रहा है, वो आपका अभी हाल ही में नाइनटीन जनवरी को आयोजित किया जाने वाला है। मतलब कि ये आपका कल आयोजित किया जाएगा और ये आपका वर्चुअल फॉर्मेट में आयोजित किया जाएगा। और इसमें वर्चुअल फॉर्मेट के पीछे का रीज़न आप सभी जानते हो, क्योंकि कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक की वजह से ये पहली बार आपका वर्चुअली हो रहा है। इसमें खास बात क्या है कि आपको इतिहास भी जानना पड़ता है कि ये प्रवासी भारतीय हम बनाते क्यों हैं ये दिवस को। तो एक्चुअली में क्या है कि प्रवासी भारतीय दिवस ये वह दिन है जिस दिन महात्मा गांधी जो है वो आपका साउथ अफ्रीका से भारत लौटे थे। तो वो दिन जो था, वो डेट जो थी वो आपका नाइन्थ जनवरी था, ठीक है। हर साल इसका एक अलग अलग थीम बनाया जाता है। तो इस इस साल का जो थीम तैयार किया गया है वो है कंट्रीब्यूटिंग टू द आत्मनिर्भर भारत। मतलब विदेशों में रहते हुए भी जो भारतीय मूल के लोग हैं वो आपका भारत को के डेवलपमेंट में कैसे कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। तो कहा गया है कि कंट्रीब्यूटिंग टू द आत्मनिर्भर भारत, यही आपका इस बार का थीम बनाया गया, उस पर चर्चा होगी। नेक्स्ट आपका है कि centre has decided to form the committee to protect the language, culture and the land of Ladakh and ensuring the citizens participation in the union territory development. अभी सेंटर ने एक कमेटी बनाई है और वो आपका इस बात पर मंथन करेगी, इस बात पर अध्ययन करेगी कि कैसे लद्दाख के अंतर्गत पाए जाने वाले स्थानीय भाषा, वहाँ की संस्कृति को, वहाँ की ज़मीन को और वहाँ के जो लोग हैं उनको कैसे योगदान में लगाया जा सकता है देश के डेवलपमेंट के लिए या फिर उनके खुद के यूनियन टेरिटरी के डेवलपमेंट में, ठीक है। उसके लिए उसको स्टडी करने के लिए कमेटी बनाई गई है। अगली कमेटी एक बनी है जो आपका cabinet committee on economic affair है, जिसको सीसीईए के नाम से जानते हैं। उसने हाल ही में एक आपका स्कीम अप्रूव किया है, वो जम्मू कश्मीर के विकास के लिए, जम्मू कश्मीर के औद्योगिक विकास से संबंधित है। और इसके तहत दो हज़ार सैंतीस तक अट्ठाईस हज़ार चार सौ करोड़ रुपए इस स्कीम को अप्रूव किए गए हैं। मतलब जम्मू कश्मीर में छोटी बड़ी इंडस्ट्री लगाने के लिए दो हज़ार सैंतीस तक अट्ठाईस हज़ार चार सौ करोड़ रुपए का स्कीम यहाँ पे पैसे अप्रूव किए गए हैं इस पर्टिकुलर कमेटी के द्वारा, ठीक है। अब इसमें scheme is made attractive for both the small and larger unit. अब इसमें आपका छोटे भी उद्योग लगाए जाएंगे, बड़े भी उद्योग लगाए जाएंगे। अब इसमें जो पैसे दिए जा रहे हैं वो आपका प्लांट में इन्वेस्टमेंट करने के लिए, उसके साथ साथ में मशीनरी लगाने के लिए दोनों के दिए जा रहे हैं। जो भी छोटी इंडस्ट्री होगी उसको 50 करोड़ रुपए तक दिए जा सकते हैं। इसके साथ में छोटे छोटे इंसेंटिव भी दिए जाएंगे, कैपिटल इंसेंटिव भी दिए जाएंगे। कैपिटल इंसेंटिव का क्या मतलब होता है कि मशीनरी वगैरह तो लगा दी, लेकिन अब जब उत्पादन होगा तो उसके लिए कुछ पैसे की आवश्यकता होगी ना, तो वही होता है पूंजी। तो ये जो पूंजी है वो भी प्रोवाइड किया जाएगा सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। और इसमें छः परसेंट मैक्सिमम आपका सात साल तक उनको इंटरेस्ट, जो कैपिटल इंटरेस्ट सबवेंशन है वो भी यहाँ पे प्रदान किया जाएगा। कहने का मतलब है कि उनको इंटरेस्ट नहीं चुकाना पड़ेगा सात साल तक, ये भी आपका यहाँ पे व्यवस्था की गई है। अब इसमें scheme aim to take the industry development for the block and the UT of Jammu and Kashmir. इससे क्या होगा कि जम्मू कश्मीर uh, के अंतर्गत औद्योगिक विकास संभव हो पाएगा। ये पहली बार इस तरह का uh, कोई स्कीम देखने को मिल रही है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, जिसमें औद्योगिक विकास के लिए इंसेंटिव प्रदान किया जा रहा है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। तो इस तरीके से आपका यहाँ पे जम्मू कश्मीर से संबंधित जो भी औद्योगिक डेवलपमेंट के लिए जो कमेटी बनाई गई थी उसने जो भी सैंक्शन किया है पैसे, उसके बारे में डिस्कशन हो गया।
So D B T S A B T जो बायोटेक किसान हब था, ठीक है, और उसके साथ में जितने भी कोलैब करके इन्होंने वेबिनार किया है, ठीक है, तो वेबिनार का मैंने मतलब आपको समझाया कि अगर ऑनलाइन तरीके से, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के जरिए कोई भी सेमिनार आयोजित किया जाए, किसी पर्टिकुलर टॉपिक पर डिस्कस करने के लिए उसका आयोजन किया जाता है, तो उसको वेबिनार कहते हैं। और ये आपका चाहे D B T S A B C biotech Kisan hub हो, चाहे वो आपका N R C S S हो, ठीक है, चाहे आपका कोटा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी हो, इन सभी ने मिल करके जो वेबिनार आयोजित किया है उसमें इस बात पर फोकस किया गया है कि how to accelerating quality production, मतलब कि क्वालिटी जो प्रोडक्शन है आपका क्वालिटी वाइज हो और उसको कैसे हम वृद्धि कर सकते हैं, कैसे हम असलरेट कर सकते हैं, स्पीड को बढ़ा सकते हैं। Post harvesting value addition and export of coriander from India. कहने का मतलब है कि हम कैसे एक ऐसा मार्केट क्रिएट करें जिसके माध्यम से हम मसाला केवल भारत के अंदर ही नहीं बल्कि एक प्रॉपर क्वालिटी को बढ़ाते हुए, प्रॉपर क्वालिटी को मेंटेन करते हुए विदेशों में भी एक्सपोर्ट कर सकते हैं कोरिएंडर को, ठीक है। तो अगला है आपका कि रामगंज एपीएमसी मंडी जो है, अभी आपने फार्मर बिल भी सुना होगा, तो उसमें आपका एपीएमसी मंडी वगैरह को लेकर के विवाद चल रहा है। प्राइवेटाइज प्राइवेटाइजेशन के विरोध में आपका काफ़ी किसान संगठन उतर आए हैं आपका, उनके सरकार के बीच में बातचीत भी लगातार चल रही है। सो ये सारी चीज़ें आपका एक दूसरे से लिंक करके हुए चलेंगे। तो रामगंज का जो आपका एपीएमसी मंडी है, ठीक है, जो कि कोटा डिस्ट्रिक्ट राजस्थान में आपका है, वो आपका एशिया का सबसे बड़ा कोरिएंडर मंडी है। मतलब कि धनिया का से संबंधित जितने भी चाहे पाउडर हो, चाहे धन धनिया का जो बीज होता है वो हो, या फिर धनिया का पत्ते हों, उन सभी को का एक मंडी जो क्रिएट किया गया है कोटा डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है, वो मंडी एशिया की सबसे बड़ी मंडी है, ठीक है। And thus Ramganj is also known as coriander city. अब ये यहाँ पे एक फैक्ट जो बना कि रामगंज जो है, रामगंज मंडी को कोरिएंडर सिटी के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट आपका यहाँ पे है कि फोर जी के लिए अभी ऑक्शन चल रहा है स्पेक्ट्रम के लिए, ठीक है। तो सरकार क्या कर रही है कि department of telecommunication, government of India की डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन जो है, उसने कहा है कि six January that the auction for the छः जनवरी को यह बात कही गई है कि फोर जी स्पेक्ट्रम के लिए जो ऑक्शन है वो आपका मेगा हर्ट्ज के हिसाब से, यहाँ पे बैंडविड्थ के हिसाब से शुरू किया जाएगा एक मार्च से, ठीक है। अब कौन कौन से बैंडविड्थ होंगे मैं बता देता हूँ एक बार। तो सात सौ मेगा हर्ट्ज, आठ सौ mega hertz, nine hundred, eighteen hundred, twenty one hundred, twenty three hundred, twenty five mega hertz, ये सभी बैंडविड्थ के जो आपका फर्स्ट मार्च से है, तो उसमें आपका यहाँ पे डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन के द्वारा ये आपका शुरुआत की गई है। नेक्स्ट है आपका द, मतलब इसमें कहा गया है कि the ministry of statistics and the programme implementation, जिसको M O S P I के नाम से जानते हैं, उसने रिलीज किया है first advance estimate for the current financial year. ठीक है, एफ ए ई ये बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि जो आपका फर्स्ट एडवांस एस्टिमेशन होता है, एडवांस नाम से क्लियर है कि जो सरकार साल भर में जिस तरीके से फाइनेंशियली परफॉर्म करती है, हमारे देश की इकोनॉमी जिस तरीके से साल भर परफॉर्म करती है, उसका एक आइडिया, एक एडवांस तौर पे एक आइडिया पेश किया जाता है और वो कभी भी बजट निकलने के एक महीने पहले के आसपास उस समय आपका ये पेश किया जाता है। ऐसा पेश क्यों करते हैं? जिससे कि हमें आइडिया मिले कि हम, हमारा जो इकोनॉमी है या फिर सरकार को जो इकोनॉमी में, अर्थव्यवस्था में पैसा लगाने की आवश्यकता है तो किस दिशा में पैसा लगाना है और कौन-कौन से आपको नीतिगत बदलाव करने हैं। ठीक है, so the real GDP at the, इस डेटा के हिसाब से मैं बताता हूँ, इसमें कहा गया है कि the real GDP at 2011-12 prices in the 2020-21 has been estimated to contract contract by the 7.7%। अब यहाँ पे समझिएगा, अगर पैसे की वैल्यू को 2011-12 के हिसाब से ही मान लिया जाए तो इस समय हमारे देश की जो जीडीपी है, ठीक है, वो 7.7% कॉन्ट्रैक्ट कर चुकी है, मतलब कि सिकुड़ गई है, कम हो गई है। ठीक है, लेकिन अगर नॉमिनल जीडीपी की बात किया जाए, मतलब करंट प्राइस के हिसाब से, आप ऐसे समझो, भी मैं इसको समझाता हूँ, वो आपका करंट प्राइस के हिसाब से 4.2% हो, मतलब कॉन्ट्रैक्ट कर गई है, मतलब कम ही हुई है। लेकिन अगर 2011-12 के प्राइस के हिसाब से जोड़ेंगे तो साढ़े सात परसेंट, सेवन पॉइंट फाइव परसेंट, ये आपका जो मैं डेटा बता रहा हूँ ना, ये जरूर आता है एग्जामिनेशन में। इसी तरीके से अगर नॉमिनल जीडीपी की बात करेंगे तो वो आपका करंट प्राइस से 4.2% कम हो चुकी है। अब यहाँ पे जो फैक्टर आ रहा है कि 4.2 और 7.7, उसके पीछे का रीज़न ये है, जैसे मान लीजिए कि अगर 2010 में कोई चीनी अगर 20 रुपये किलो मिलती थी तो क्या आज भी चीनी 20 रुपये किलो मिलती है? नहीं, अब बढ़ चुकी है, मतलब पैसे का अवमूल्यन हो चुका है, पैसा आपका घट चुका है, उसकी वैल्यू घट चुकी है। पहले 100 रुपये में कितनी चीज़ें आती थी, आज 100 रुपये में उतनी चीज़ें नहीं आएंगी। तो कुल मतलब कि पैसे का मूल्य जो है वो कम हुआ है, या फिर कह लीजिए कि कम पैसे, ज़्यादा ज़्यादा पैसे लगाने पड़ेंगे आपको उतना ही सामान लेने के लिए। इसलिए करंट प्राइस और आपका 2011-12 वाला प्राइस के हिसाब से जो आपका जीडीपी का कॉन्ट्रैक्शन है वो अलग-अलग दिखाई दे रहा है। Their significance lies in the fact that they are the GDP estimates and that the Union Finance Ministry used to decide the next financial year's budget allocation. आप जानते हो कि हर बार आपका फाइनेंशियल जो आपका बजट होता है, या फिर सीधा-सीधा हम बोले कि देश का जो बजट जारी होता है हर साल, बजट पेश किया जाता है, तो उसमें किस सेक्टर में कितने पैसे लगाए जाएंगे, चाहे वो आपका रेल, रेलवे के सेक्टर में हो, चाहे वो आपका पेंशन हो गया, शिक्षा के क्षेत्र में हो गया, इंफ्रास्ट्रक्चर के क्षेत्र में हो गया, तो ये जो आपका बजट का अलोकेशन किया जाता है वो कहीं ना कहीं ये इस बात पर डिपेंड करता है कि जो एफ ए ई है, फर्स्ट एडवांस एस्टिमेशन है, उसका स्पष्ट जो है प्रतिबिंब उस पर दिखाई देता है। नेक्स्ट आपका यहाँ पे न्यूज़ है कि the Union Health Minister release the India report on the longitudinal Ageing study of India L A S I wave first, और इसका जो L A S I wave first का थीम था ऑफ द नेशनल मेट्रो, अब अगला आपका यहाँ पे न्यूज जो दिखाई दे रहा है वो ये है, ये छोटे छोटे पॉइंट इसको समझिएगा। The theme of national metrology conclave 2021 is metrology for the inclusive growth of the nation, ठीक है। इस तरीके से थीम से ही आपसे क्वेश्चन पूछता है। नेक्स्ट आपका है W M O, the world meteorological organisation, जो कि आपका जिनेवा में इसका सेंटर है, has conferred the status of centennial observing fifty first international film festival जो है, जिसको आईफा कहते हैं, आई एफ एफ आई, जिसको इसको जो भी बोलना चाहे बोल सकते हैं, international film festival of India, ठीक है, उसको हेल्ड किया जा रहा है इंडिया के गोवा स्टेट में। ये कब से कब के बीच में होगा? 16 से लेकर के 24 जनवरी के बीच में 2021 के अंतर्गत ये होने वाला है। ये आपसे एग्जामिनेशन में आपका वनडे एग्जामिनेशन पूछ सकता है, R R B, N T P C वगैरह जैसे एग्जामिनेशन पूछ सकता है। नेक्स्ट आपका न्यूज़ है कि US Congress has pass the Malala Yousafzai scholarship act, under this Pakistani women will be able to seek higher education. अब इसमें क्या हुआ, क्या है कि ये अमेरिका की न्यूज़ है, अमेरिका ने ये स्कॉलरशिप दिया है। आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि मालाला यूसुफजई स्कॉलरशिप जो एक्ट है वो कहाँ पास किया गया है, तो वो आपका पाकिस्तान में नहीं पास किया गया, वो अमेरिका में पास किया गया है। और उसके अंतर्गत जितनी भी पाकिस्तानी महिलाएँ हैं जो कि, अ, यूएस के अंतर, यूएस में मतलब कि अमेरिका में रह करके वो आपका पढ़ाई कर रही हैं, तो उनको स्कॉ-, एक विशेष स्कॉलरशिप दिया जाएगा इस हायर एजुकेशन के लिए, ठीक है, to be the able to seek the higher education. ये आपका यूएस कांग्रेस में पास किया, जैसे हमारे देश का संसद है ना, ठीक उसी तरीके से अमेरिका के संसद को कांग्रेस कहते हैं, ठीक है। अब है नेक्स्ट आपका न्यूज है कि Narendra Modi has inaugurated the Kochi Mangaluru natural gas pipeline. तो ये तो मैंने न्यूज़ दो दिन पहले ही कवर किया था, और इसमें 450 किलोमीटर लंबा पाइपलाइन इसको बिल्ड किया गया है। और आपसे क्वेश्चन में क्या पूछेगा, किसके द्वारा बिल्ड किया गया है, तो वो आपका गेल के द्वारा किया गया है, गैस अथॉरिटी इंडिया लिमिटेड, ठीक, एक ये एक पीएसयू है, आपको ये भी जानना चाहिए, और इसने ही आपका यहाँ पे पाइपलाइन बनाने का काम लिया है। नेक्स्ट आपका है कि opening saving account in the IDBI bank has become the easier as the lender has launched the video KYC account opening VAO facility for saving bank account. अब यहाँ पे आपने केवाईसी सुना होगा कि नो योर कस्टमर, ठीक है, जो आपका अकाउंट होता है, तो अकाउंट को जब आप खुलवाते हो तो केवाईसी करवाना पड़ता है। केवाईसी के लिए एक फॉर्मेट होता है जिसको आप, अ, फिल करके आप दे सकते हो, कागज़ में लिख करके दे सकते हो, वो बैंक एक्सेप्ट करता है, उसके बाद आपका अकाउंट खुल जाता है, सेविंग अकाउंट। लेकिन अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि वीडियो, वीडियो आपका केवाईसी किया जा रहा है, मतलब कि वीडियो फैसिलिटी भी यहाँ पे अवेलेबल है, जिसके मतलब वीडियो के तहत, वीडियो के साथ में आपका केवाईसी किया जा सकता है, ठीक है। तो ये आपका किस बैंक ने किया है, आईडीबीआई ने, आपसे पूछा जा सकता है। नेक्स्ट आपका है कि fortieth Indian scientific exploration To Antarctica was flagged off from the Mormugao port Goa. अभी देखा था आपने कि साइंटिफिक साइंटिफिक रिसर्च के लिए, ठीक है, एक टीम गई है, वो चालीसवीं इंडियन साइंटिफिक एक्सपेडिशन था, जो कि अंटार्कटिका में एक टीम गई है, ठीक है, तिरालीस लोगों को लेकर गई है। उसमें से चालीस चालीस लोगों को छोड़, मतलब कि तीन लोगों को वहाँ पे छोड़ करके चालीस लोगों को वापस लाएगी, जो पहले से वहाँ पे काम कर रहे हैं उनको भी वापस लाएगी। मतलब ये आपका अंटार्कटिका में तीन अलग अलग आपका भारत के कह सकते हैं कि रिसर्च सेंटर के तौर पे वहाँ पे स्थापित हैं, ठीक है। और उसके तहत जो आपका ये पोर्ट किस पोर्ट से भेजा गया है तो उसका नाम है मोरमुगांव, जो कि गोवा में पाया जाने वाला एक इंपॉर्टेंट पोर्ट है, ठीक है। नेक्स्ट आपका न्यूज है कि RBI, Reserve Bank of India has red flag the rupees five five double zero crore, ठीक है, zero coupon bond issues by the government toward the recapitalising the state run Punjab and Sind Bank. तो आपसे क्वेश्चन में क्या पूछेगा कि हाल ही में आरबीआई ने कितने पैसे का आपका जीरो कूपन बॉन्ड जारी किया है, तो उसका उसका पैसा है पाँच हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए का। और गवर्नमेंट ने किसको दिया है और किस किस उद्देश्य दिया है, तो रिकैपिटलाइज करने के लिए किसको, किस बैंक को दिया है, पंजाब एंड सिंध बैंक को, पीएसबी को दिया है। नेक्स्ट आपका न्यूज है union petroleum minister Dharmendra Pradhan ji ने यहाँ पे इनाग्रेशन किया है migrant worker cell at the Surat in Gujarat. आपसे पूछेगा कि धर्मेंद्र प्रधान जी ने जो आपका माइग्रेंट वर्कर सेल बनाया है या फिर उसका इनाग्रेशन किया है वो कहाँ पे किया गया है, तो वो आपका सूरत गुजरात में किया गया है। नेक्स्ट आपका न्यूज है कि Argentina is poised to become the first major Latin American country to legalize the abortion after the legislation was given a green light by lower house. अब अर्जेंटीना का जो लोअर हाउस है वहाँ पे ग्रीन सिग्नल मिल चुका है, जिसके तहत वहाँ पे एबॉर्शन जो है उसको लीगलाइज कर दिया गया है। लेकिन ये ऐसा, ठीक है, नहीं है कि कोई भी वहाँ पे एबॉर्शन करा सकता है। उसके अगर डिटेल में जाओगे तो आपको पता चलेगा कि किन किन वजहों पर आपका एबॉर्शन कराया जा सकता है, कितने पीरियड पे एबॉर्शन कराया जा सकता है। लेकिन हाँ, लीगल तो किया है, ठीक है, मतलब अभी हाल ही में एबॉर्शन मतलब एकदम रिस्ट्रिक्टेड होता है इंडिया जैसे कंट्री में, लेकिन ये आपका लीगल तो हुआ है, तो ये आपका क्वेश्चन बन सकता है। नेक्स्ट आपका है कि Japan is to launch the first wood based satellite by 2023 to reduce the space debris. Japan ने अभी हाल ही में लकड़ी का प्रयोग करते हुए 2023 में एक सैटेलाइट भेजने की प्लानिंग की है स्पेस में, ठीक है। नेक्स्ट आपका है कि भारत हैवी इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड, भेल के नाम से जो जाना जाता है, has bagged order worth rupees three two double zero crore for the hydro project in the Andhra Pradesh and Telangana. Andhra Pradesh और तेलंगाना के अंतर्गत एक हाइड्रो प्रोजेक्ट के लिए जो कि बत्तीस सौ करोड़ रुपए का है, उसको भेल ने यहाँ पे जीता है, ठीक है। नेक्स्ट आपका है कि Sanjay Kapoor was elected president of All India Chess Federation. AICF का प्रेसिडेंट किसको नियुक्त किया गया? संजय कपूर। लेकिन अगर यहीं पे आपसे पूछ ले कि उसका जो सेक्रेटरी है वो किसको बनाया गया है, भारत या भरत सिंह चौहान को यहाँ पे सेक्रेटरी नियुक्त किया गया है। ये दोनों क्वेश्चन अलग अलग है, इसको आप ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट आपका है कि जस्टिस पंकज मित्तल या Mithal has been appointed as the new chief justice of the common high court of the union territory of the Jammu Kashmir and the union territory of Ladakh, ठीक है, इन जम्मू। जम्मू में आपका एक हाई कोर्ट है जो कि सामूहिक तौर पर जम्मू कश्मीर और लद्दाख के लिए बनाया गया है और इसका जो चीफ जस्टिस नियुक्त किया गया है, किसको नियुक्त किया गया है? पंकज मित्तल को। नेक्स्ट आपका है कि Tesla has launch the world's largest supercharger yet with 72 rapid charging stalls in the Shanghai China. China में आपका 72 रैपिड चार्जिंग स्टॉल के साथ में सुपर चार्जर दुनिया का सबसे बड़ा लार्जेस्ट सुपर चार्जर यहाँ पे लॉन्च किया है और वो किस कंपनी लॉन्च किया है? टेस्ला ने। नेक्स्ट आपका न्यूज़ है कि Madhya Pradesh rolled out of launch pad scheme to make youth self reliant. युवाओं को सेल्फ रिलायंट बनाने के लिए, आत्मनिर्भर बनाने के लिए मध्य प्रदेश ने एक मिशन लॉन्च किया है, एक स्कीम लॉन्च किया जिसका नाम है लॉन्च पैड स्कीम। तो इस तरीके से हमने आज का न्यूज़ को कवर किया है और इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हो। डेली करंट अफेयर आपका उसका playlist मिल जाएगा। हमने फ़र्स्ट जनवरी से इसकी स्टार्टिंग की है और इसी तरीके से अगर आपका कोई सजेशन है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता सकते हैं। धन्यवाद।